Hello students, welcome to PVR study. तो बच्चों कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर से आप सभी को दीपावली की ढेर सारी शुभकामनाएं। आपको पता है कि दिवाली तो जा चुकी है, लेकिन हम लोग अभी भी कुछ उसी आगोश में हैं, है ना। चलिए देखते हैं एक्सरसाइज 7.2 यानी कि प्रश्नावली 7.2 और क्वेश्चन नंबर होगा बच्चा ये आपका पहला। Class9th की एनसीईआरटी मैथमेटिक्स है और जो भी नाइन्थ के बच्चे हैं क्लास को पूरा ध्यान से देखेंगे। क्वेश्चन थोड़ा टफ होगा लेकिन आसान तरीका से बताएंगे। इंग्लिश हिंदी मीडियम दोनों बच्चे देखेंगे, यूपी सीबीएसई झारखंड मतलब कहीं के भी बच्चे हैं सबके लिए। एक समद्विबाहु त्रिभुज एबीसी जिसमें ए बी ए सी के बराबर है। एक समद्विबाहु त्रिभुज, समद्विबाहु का मतलब होता है जिसकी दो भुजाएं आपस में बराबर हों। तो ये एक समद्विबाहु त्रिभुज एबीसी है जिसकी दो भुजा ए बी ए सी दोनों क्या है, बराबर हैं। एक एग्जाम्पल के लिए ले लो तो मान लो ये भी 5 है, ये भी क्या है, 5 सेंटीमीटर है। बाकी दिया नहीं लेकिन हाँ बराबर का मतलब मैं आपको समझा रहा हूँ, ठीक है। आगे कहता है कि कोण बी और कोण सी के समद्विभाजक परस्पर बिंदु ओ पर प्रतिच्छेद करते हैं। और कोण बी और कोण सी के समद्विभाजक मतलब बिसेक्टर जो है इनके, जैसे देखो ये बी का जो प्रतिच्छेद करता है ये यहाँ पे जाता है ओ पे मिलता है, सी का भी क्या करता है ओ पर मिलता है। ओ पर क्या कह रहा है, प्रतिच्छेद करते हैं। हाँ कर रहे हैं प्रतिच्छेद मतलब दोनों एक दूसरे को काटे, इंटरसेप्ट कर रहे हैं। ए और ओ को जोड़िए और दर्शाइए मतलब सिद्ध कीजिए यानी प्रूव कीजिए। ओ और ए को जोड़ने को कह रहा था, मैंने जोड़ दिया ये पहले से, ये जोड़ दिया। अब हमें प्रूव करना है बच्चा कि ओ बी ओ सी के बराबर है, ओ बी ओ सी के बराबर है, यानी ये भुजा इसके क्या है, बराबर है। इसको बराबर करने के लिए हमें इसमें दो त्रिभुज को समद्विबाहु, ओ सॉरी क्या सर्वांगसम सिद्ध करना होगा, मतलब कैंग्रुएंस करना होगा। क्यों करना होगा ना, चलो देखो कैसे। आप सबसे पहले लिखोगे जो दिया है, यहाँ पे देखो मैं इसका हल लिख देता हूँ। इधर साइड में आप ध्यान दो, ये लो ये क्वेश्चन है, हाँ इधर मैं हल लिखता हूँ, आप ध्यान दो बच्चा क्या क्या दिया है, ध्यान देना। मैंने यहाँ पे इसको घेर दिया ऊपर, आप यहाँ पे देख सकते हो ए बी ए सी के बराबर है। क्यों बराबर है भाई, ये दिया सबसे पहले समद्विबाहु है तो जाहिर सी बात है बराबर है। लिखो A B equal A C, कोष्टक में लिख लो दिया है, दिया है मीन्स गिवन, हिंदी में लिख लो गिवन, ये हो गया। इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखो कोण भी बराबर है, सी किसके बराबर है, बी के बराबर है। क्यों बराबर है, देखो आ, किसी त्रिभुज में बराबर भुजा के विपरीत कोण बराबर होते हैं। समझो ये कोण बी जो है बच्चा, ये वाला बी जो है ये सी के क्या है, बराबर है। बराबर क्यों है, क्योंकि भुजा ए बी ए सी पहले आपस में बराबर थी, बराबर है ना भाई, ये बताओ भुजा ए बी ए सी बराबर है ना, बराबर है। तो जो ए बी भुजा का अपोजिट एंगल है इसके सामने वाला, जैसे मैं अगर इसको एक जगह यहाँ पे बनाऊँ, यहाँ पे आप क्लियर करो, आ, ये भुजा क्या बच्चा आपका ए बी है। आप ध्यान दो ये क्या है, ए बी है। ए बी के सामने कौन सा कोण है, अरे भैया इसके सामने कौन सा कोण है, ये कोण है बी ना, है ना। और ये भुजा है ए सी, यहाँ पे सी रहेगा, ये क्या है ए सी, और ए सी मतलब ये भुजा, इसके सामने कौन कोण है, इसके सामने ये, ये कोण है ना, है ना, मतलब सामने का मतलब होता है अपोजिट। तो आ, त्रिभुज का मैंने आपको बेसिक कंसेप्ट सिखाया था कि जो बराबर भुजाएं होती हैं उनके सम्मुख कोण आपस में बराबर होते हैं। तो भैया इसकी सम्मुख, सम्मुख कोण सी और इसका सम्मुख कोण बी आपस में बराबर होंगे। तो आप लिखोगे एंगल, यहाँ पे लिखो नीचे angle A C B equal angle कौन सा दूसरा ए बी सी, ठीक है, ए बी सी इतना लिख लो। कोष्टक में क्या लिखोगे, लिख लो, आगे लिखो बराबर भुजा के सम्मुख कोण बराबर होते हैं। हिंदी वाले लिख लें, बराबर भुजा के सम्मुख कोण बराबर होते हैं। इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे तो अपने समझ के लिख लेंगे आ, कि अपोजिट, ओ सॉरी इक्वल साइड के जो अपोजिट एंगल होते हैं वो क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, यही ना। चलो अब इसमें हम कुछ लोग करेंगे, थोड़ी सी चेंजिंग करेंगे। वो क्या करेंगे, आ, देखो बच्चा एक काम कर सकते हैं इसमें, चूँकि हमें ओ बी ओ सी को बराबर सिद्ध करना है तो इसमें हम एक काम करते हैं, इसको हम वन अपान टू से आ, क्या करेंगे, गुणा करेंगे दोनों तरफ। ये कर सकते हैं किससे, वन अपान टू से दोनों तरफ काट भी सकते हैं, ख़त्म भी हो जाएगा। लेकिन क्यों करेंगे अभी मैं बता रहा हूँ। यहाँ ब्रैकेट में लिख लो, वन अपान टू से दोनों पक्षों में मल्टीपल करने पर, मतलब गुणा करने पर। ये हिंदी मीडियम वाले लिख लें, इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे अपने से लिख लेंगे। Multiplying by one upon two in both side, okay. अब देखो अगर आप लोग ध्यान से देखो बच्चा, ए सी बी ये आधा हो गया, ए सी बी कौन था ना पहले, ए सी बी, ये क्या है एंगल, ध्यान देना कोण है, त्रिभुज नहीं एंगल है। मतलब ए सी बी जो ये कोण है, ये ये समझ रहे हो, अरे यार ये वाला कोण सी वाला ये, लेकिन अभी आधा हो गया। देखो एक बटा दो ना, आधा का मतलब क्या, आधा का मतलब उसको बीच से फाड़ के निकाल दिया आधा, यानी आधा का मतलब ये हो गया, ये भाई ये समद्विभाजित करता है ना बीच वाला, ये ये समद्विभाजित करता है ना, यानी ये क्या हो गया, उसका आधा कोण अलग हो गया। तो हम इसकी जगह पे क्या लिख सकते हैं, ओ सी बी लिख सकते हैं। भाई सिंपल सी बात है, इसकी जगह पे ओ सी बी, इसकी जगह पे ओ सी बी हो जाएगा। समझ में आया ना? अगर आपको बेसिक कॉन्सेप्ट नहीं आता बच्चा तो जीरो लेवल मैथ देखो, नहीं तो ये समझ में नहीं आएगा। मैंने आपको समझा दिया जो भी मेरी कोशिश थी मैंने किया, ठीक है। अब आगे देखो, मतलब समझ गए ना, ये जो कोण सी था इसका आधा ऐसे निकल गया फाड़ के, देखो जो भी था इधर, तो ये ओ सी बी के बराबर हो गया। उसी तरह से अगर दूसरा कोण देखो ए बी सी, मतलब ये कोण बी वाला, ये भी देखो आधा आधा डिवाइड हुआ है ना, कैसे भाई, बी के बीच से ही लाइन गई है ना, ये ये क्या करती है, इसको कोण को आधे आधे से क्या करती है, विभाजित कर रही बीचों बीच से जाके, है ना, कर रही ना, दो भाग में कर रही ना इसको। तो ये किसके बराबर हो जाएगा, अरे ये ओ बी सी के बराबर हो जाएगा। क्यों हो जाएगा ना बच्चा, तो ये हो जाएगा ओ बी सी। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान दो तो क्या बन रहा है, त्रिभुज ओ बी सी में, त्रिभुज ओ बी सी में, ओ बी सी में O B equal O C हो जाएगा। क्यों, लिखो यहाँ पे, लिखो त्रिभुज ओ बी सी में, लिखो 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 ओ बी इक्वल ओ सी। क्यों, लिखो बराबर कोण की विपरीत भुजा बराबर होती है, बराबर कोण की विपरीत भुजाएं बराबर होती हैं। अब बराबर कोण कौन सा है, बराबर कोण कौन सा है बच्चा, देखो सिंपल सी बात है। अभी यहाँ पे क्या देखे थे आप, अरे ये एंगल लगा लो इसमें, ये angle O C B, O C B मतलब ये एंगल, ये आधा वाला, ये ये मतलब मैं ऐसे दिखाऊं, एक मिनट रुको, इसको मैं यहाँ से दिखा दे रहा हूँ। अब ये एंगल ये सी, समझ रहे हो ना, ये छोटा वाला ये सी, और इसको अगर मैं थोड़ा दूर से दिखा दूं ये पूरे को यहाँ से, तो इसमें ये कोण बी, समझ गए ना, ये जो छोटका वाला कोण नीचे बी बन रहा है, हाँ समझ में आना बच्चा। यानी जो त्रिभुज है ये दोनों बराबर हैं, सॉरी कोण, ये सी कोण बी के दोनों क्या बराबर हैं, तो सी की अपोजिट भुजा क्या है, ओ है, और ये बी का अपोजिट भुजा क्या है, इधर वाली है, ओ सी है। तो लिख दो ब्रैकेट में, बराबर कोण की सम्मुख भुजा बराबर होती है, लिखो बराबर कोण की सम्मुख भुजा बराबर होती है, जल्दी करो फट से करो, बराबर कोण की सम्मुख भुजा बराबर होती है। ये इसमें पहला सिद्ध करना था। इसमें एक और भी सिद्ध करना बच्चा, उसको ध्यान दो आप और क्लास को पूरा देखो, कोई बच्चे जाएंगे नहीं। देखो बहुत से बच्चों के कमेंट आ रहे हैं, देखो परवीन का आ रहा है भाई, आ, किरण मौर्य का आ रहा है, अनुज, रविशंकर, संध्या, बहुत से बच्चे हैरान हैं। कमेंट पढ़ते बाबू बहुत टाइम लगता है, माफ़ी चाहते हैं इसलिए आपका नाम नहीं बोल पाते, ठीक है। चलो दूसरा कह रहा है ओ ए ए को समद्विभाजित करता है। ये भी सिद्ध करना है कि जो रेखा ये ओ ए है वो ए को समद्विभाजित कर रहा है, बिसेक्ट कर रहा है, इसको भी प्रूव करो। चलो उसको भी कर देते हैं। आप इसे जल्दी से नोट करो, स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट, वीडियो को रोको जल्दी से, आ, और स्क्रीनशॉट निकालो या फिर आप इसे लिख लो वीडियो रोक के, जल्दी करो भाई, फास्ट फास्ट। चलो देखो मैंने क्वेश्चन मिटा दिया आधा, आप लोग वीडियो बैक करके देखना। अब देखो इसमें क्या कहता है, सिद्ध कीजिए कि जो ओ ए है वो बिसेक्ट करता है एंगल ए को। बिसेक्ट मतलब समद्विभाजित, हिंदी मीडियम वाले लिख लें, हिंदी मीडियम वाले बच्चे लिखें, ओ ए कोण ए को समद्विभाजित करता है, ओ ए कोण ए को समद्विभाजित करता है। बच्चा ये ठीक है, इसको हमें सिद्ध करने के लिए कि ओ ए समद्विभाजित करता है, हमें ये त्रिभुज इधर वाला जो ओ, ए ओ बी है या फिर ओ ए बी है और ये इधर वाला ए ओ सी, इनको दोनों को सम, सर्वांगसम प्रूव करना है, तभी ये हो पाएगा। चलो लिखो, जल्दी लिखो। त्रिभुज ओ ए बी, त्रिभुज ओ सॉरी ओ ए बी, हाँ ठीक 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 है, ओके। ओ ए बी मतलब इधर वाला त्रिभुज, ये इधर वाला त्रिभुज और इधर वाला ओ ए बी, इन दोनों को क्या करना है, इन दोनों को लेके सॉल्व करना है और ओ ए सी में, ठीक है। अब देखो इसमें क्या क्या बराबर है वो चीज़ें हम लिख लेंगे। जैसे ए बी ए सी के बराबर है, ए बी ए सी के बराबर है, पहले ही दिया था ये, आपने देखा होगा, है ना। लिखो A B equal A C, ये पहले ही दिया था, ब्रैकेट में लिख लो, दिया है क्या बच्चा, ये दिया है, क्या है, दिया है, गिवन है। और भी कुछ है बराबर, वो क्या है, वो है ओ ए और ओ ए बराबर है। काहे को बराबर है भाई, काहे को बराबर है, अरे ये ले लो ओ ए बी, अगर तुम ओ ए बी ले रहे हो इधर वाला त्रिभुज या इधर वाला ले रहे हो, लेकिन ये भुजा तो यूज हो रही दोनों में ना, बोलो हो रही कि नहीं। ओ ए बी और ओ ए सी दोनों में ओ ए कॉमन है ना, है ना बच्चा। तो लिखो ओ ए इक्वल ओ ए, अंदर में लिखो कॉमन है, क्या है, कॉमन है, इतना हो गया। अब तुम क्या करोगे, अभी अभी हमने इसके पहले एक चीज़ और सिद्ध किया है, वो क्या सिद्ध किया है कि ओ बी ओ सी के बराबर है। भाई सिद्ध किया था ना मैंने अभी, ओ बी ओ सी के बराबर है, पहले मैंने प्रूव किया ऑलरेडी। तो आप लिखो O B equal O C, इनका भी तो काम लग रहा ना भाई, ये त्रिभुज जब बन रहा है ये तो ओ बी का यूज हो रहा है ना इधर, और जब ये इधर बन रहा है तो इधर ओ सी का यूज हो रहा है, ये दोनों बराबर हैं। अभी इसमें क्या लिखो, प्रूव्ड, या फिर हिंदी मीडियम वाले लिखें सिद्ध कर चुके हैं, सिद्ध कर चुके हैं, ठीक है। अब लिखो बच्चा angle O A B, O A B congruence to O A C. क्यों, कैसे? आ, देखो भुजा भुजा, क्यों भुजा भुजा ही हुआ है का, हाँ ट्रिपल एस, सब भुजा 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 से ना, लिखो एस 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 से बाई एस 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 से। आ, हिंदी मीडियम वाले लिख लेंगे भुजा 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 सर्वांग समता नियम से, भुजा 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 सर्वांग समता नियम से। ये हो गया, ये हो गया बच्चा। अब क्या लिखोगे, अब यहाँ लिखोगे angle O A B equal angle O A C, ये दोनों बराबर हैं भाई, काहे बराबर हैं, एंगल ए और एंगल ए दोनों बराबर काहे लिए ऐसे कर दिया गया। ओ ए बी देखो, O A B, O A B मतलब ये कोण, ये ये कोण, और क्या कह रहा है आ, अगला ओ ए सी मतलब ओ ए सी, यानी ये कोण इधर के इधर के, ये दोनों क्या है, बराबर है। बराबर का है, लिखो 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 फटाफट लिखो भाई। सीपीसीटी, सीपीसीटी मैंने डिस्क्रिप्शन वो सॉरी जो इंट्रोडक्शन पार्ट था स्टार्टिंग में उसमें पढ़ाया है, नहीं पढ़ा आपने कमेंट करना, आपको मिल जाएगा इसका इंट्रोडक्शन पार्ट। सीपीसीटी क्या है आप लिख के कमेंट करना, व्हाट इज सीपीसीटी। सीपीसीटी मतलब जानते हो, अरे वो संगत त्रिभुज के जो रूल होते हैं, जैसे संगत सर्वांगसम त्रिभुज की संगत भुजाएं बराबर होती हैं, सर्वांगसम त्रिभुज के संगत कोण बराबर होते हैं, ये सब रूल पढ़ाया गया है। ठीक है बच्चा, लिख लो, टेंशन नहीं लेना। चलो जल्दी करो, इतना हो गया। आप नीचे लिख सकते हो आप, अतः ओ ए कोण ए को समद्विभाजित करता है। लिखो, अतः ओ ए कोण ए को समद्विभाजित करता है। समद्विभाजित मतलब जानते हो बच्चा, बिसेक्ट करता है। ठीक है, इस तरह से आपका ये क्वेश्चन डन हो गया। एक्सरसाइज 7.2 में हमने दो क्वेश्चन पढ़ लिए, तीसरा क्वेश्चन आपके लिए है। आ, ध्यान देना, बहुत ही ईमानदारी से देखना और पूरा क्लास एंड तक देखना। देखो क्या कहता है ये क्वेश्चन, बहुत ही सिंपल सा है। कह रहा है कि त्रिभुज एबीसी में आ, जो है वो एक समद्विबाहु त्रिभुज है। इसे ऐसे पढ़ सकते हो सीधा सीधा कि एबीसी जो है एक समद्विबाहु त्रिभुज है। समद्विबाहु का मतलब जिसमें दो भुजाएं बराबर हैं, यानी ए बी इक्वल ए सी है। देखो कैसे, ध्यान दो। आगे कह रहा है जिसमें बराबर भुजाओं ए बी और ए सी पर क्रमशः शीर्ष लंब। देखो लिखा भी है बराबर भुजाओं ए बी और ए सी, ऐसा नहीं कहा कि ए सी और ए बी बराबर है, लेकिन ऐसे लिखा है कि बराबर भुजाओं ए बी और ए सी पर, यानी कि ए बी और ए सी क्या है, इक्वल हैं। शीर्ष लंब, शीर्ष लंब को इंग्लिश में बच्चा एल्टीट्यूड बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको, एल्टीट्यूड बोलते हैं। ठीक है, तो जो एल्टीट्यूड है वो बी ई और सी एफ है। ध्यान दो, B E and C F ये क्या है, एल्टीट्यूड है। कह रहा दिखाइए, यानी प्रूव कीजिए, सिद्ध कीजिए कि जो शीर्षलंब है वो इक्वल है। हाँ, आप दिखा सकते हो, सिंपल सा है। चलो आ, हम इसमें दो त्रिभुज को कैंग्रुएंस दिखा देंगे और उसके आधार पे आप कह सकते हो कि जो बी ई और सी एफ है वो बराबर है। देखो कैसे, यहाँ पर आप लिख दो हल, और हम दो त्रिभुज पकड़ेंगे, कौन कौन, ए ई बी या फिर ए बी ई भी बोल सकते हो, लेकिन थोड़ा उल्टा लगेगा। तो आप क्या करोगे, लिखो त्रिभुज ए ई बी और त्रिभुज कौन सा, ए सी एफ। क्यों ऐसा क्यों करेंगे, क्योंकि ए बी ई अगर करेंगे तो इसमें बी ई आ रहा है जो कि हमें बराबर दिखाना था, और ए सी एफ लेंगे तो इसमें भी सी एफ आ रहा है, यानी दोनों भुजाएं जो हमें बराबर दिखानी है दोनों त्रिभुज में आ रही है, है ना। लिखोगे ए ई बी और ए सी एफ से। देखो इसमें क्या है, दोनों त्रिभुज अगर हम लेंगे तो इसमें बच्चा कोण ए दोनों में आ रहा है, A E B and A F C, ओ सॉरी ए सी एफ, दोनों में ए आ रहा है ना, तो आप लिखोगे angle A equal angle A, reason हो जाएगा गिवन, हिंदी मीडियम वाले लिख लें दिया है, दिया है ना, ठीक है, इतना हो गया। आगे क्या करोगे आप, आगे एक, ओ सॉरी दिया नहीं यार, कॉमन है, ठीक है, ये क्या है, कॉमन है। दिया तो दो भुजाएं बराबर है ना, देखो अभी भी मैंने दिखाया ना आपको, क्या है ये, कॉमन है, है ना, क्या है ये, कॉमन है। और दिया क्या है, ये देखो ए बी ए सी बराबर है ना, कह रहा है, तो आप लिख सकते हो, हाँ ये मेरे दिमाग में था जो मैंने उसमें दिया बोल दिया, A B equal A C, ये क्या है, दिया है। रीजन लिखो ब्रैकेट में, दिया है, आ, हिंदी में लिख दोगे क्या दिया है, इंग्लिश में लिखोगे गिवन, इतना ठीक है। अब अगर आप ध्यान दो तो यहाँ पर आपके जो एंगल हैं, अगर ए ई और बी लें और ए सी एफ लें तो इसमें ई जो है और एफ जो है दोनों नब्बे है ना, नब्बे है ना। आप लिखोगे angle A E B equal angle A C F, दो ए एफ सी लिखो या फिर ए सी एफ लिखो, लेकिन अगर आप ए सी एफ लिखोगे तो सी तो नब्बे है नहीं, इसलिए आप क्या लिखोगे, ए एफ सी लिखोगे, ठीक है, ए एफ सी। ये दोनों बराबर क्यों हैं, रीजन लिखो, दोनों नब्बे डिग्री हैं, मतलब दोनों समकोण हैं, ये हो गया। अब आप नीचे लिख सकते हो अतः triangle A E B congruence to, यानी कि सर्वांगसम है ए सी एफ के। क्यों, क्यों सर्वांगसम है, अभी क्या देखा आपने, ए एस ए ना, ब्रैकेट में आप लिख दो by A S A congruence rule ना, हिंदी मीडियम वाले लिखेंगे कोण भुजा कोण सर्वांगसमता नियम से, कोण भुजा कोण सर्वांगसमता रूल से, ये दोनों क्या हैं, सर्वांगसम हैं। जो बच्चे इसका इस, अ, स्टार्टिंग का क्लास नहीं देखे हैं कि ये ए एस ए क्या होता है, C P C T rule क्या होता है, वो कमेंट करके बताएंगे, उनको पीछे के स्टार्टिंग के इंट्रोडक्शन वीडियो दिए जाएंगे, वो समझ पाएंगे, नहीं तो वो समझ नहीं पा रहे होंगे, है ना। इसमें और क्या करने को कह रहा था, ये तो हो गया, अभी तो कुछ नहीं आया, अभी तो हमें कह रहा था कि ये, अ, सी एफ और बी ई बराबर सिद्ध करो, हो गया, लिखो अब बी ई बराबर सी एफ बराबर हो गया, क्यों, ब्रैकेट में लिखो बाई सी पी सी टी, क्या लिखोगे, बाई सी पी सी टी, मतलब सी पी सी टी जानते हो आप, सर्वांगसमता, अ, रूल से। सर्वांगसमता रूल में क्या पढ़ाया था सी पी सी टी में, देखो, अ, वो क्या पढ़ाया था कि जब कोई भी दो त्रिभुज सर्वांगसम होते हैं तो उनकी संगत भुजाएं बराबर होती हैं, संगत कोण बराबर होते हैं, उसी रूल से। देखो कैसे, ए ई बी और ए सी एफ ये दोनों कंग्रुएंस हैं। तो अगर आप ध्यान दो तो ए ई बी इसमें देखो बी ई आ रहा है, ए सी एफ में देखो सी एफ आ रहा है। भैया अगर दोनों सर्वांगसम है तो इनकी संगत भुजाएं तो बराबर होंगी ना आपस में। बस यही नियम लगा कि सर्वांगसम त्रिभुज की संगत भुजाएं बराबर होती हैं। आप ब्रैकेट में चाहे तो हिंदी मीडियम वाले लिख सकते हैं, सर्वांगसम त्रिभुज की संगत भुजाएं बराबर होती हैं, इसलिए दोनों क्या हैं, बराबर हैं। ये सिद्ध हो गया, जो भी करना था मैंने कर लिया। ठीक है, जल्दी फिर लिखो, सभी बच्चे नोट कर लें, बिल्कुल देर ना करें। उसके बाद फिर हम अगले सवाल की तरफ आगे बढ़ते हैं। आप लोग जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नहीं तो वीडियो को स्क्रीन पर टच करके रोक लीजिए और पूरा लिखिए, नोट करिए, बहुत जल्दी करिए। और हाँ, जो बच्चे इसे यूट्यूब पे डेमो के रूप में अगर देख पा रहे हैं तो वो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक जरूर करें, और हाँ, अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। अगले सवाल की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं, ध्यान दीजिए। अगला क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं हम लोग, ध्यान दीजिए, बिल्कुल बहुत ही ईमानदारी से देखना। कह रहा है कि त्रिभुज ए बी सी जो है वो एक समद्विबाहु त्रिभुज है। त्रिभुज आपके सामने दिया गया ट्रायंगल ए बी सी। देखो यहाँ पर आ, अगर आप ध्यान दो तो ए बी सी क्या है, समद्विबाहु है। बस इतना देखो, ए बी सी, बाकी वो जो है अलग है। आगे क्या कहता है, आगे पढ़ो। कह रहा है कि जिसमें ए बी बराबर ए सी है, यानी बच्चा ये जो ए बी है वो ए सी के क्या है, बराबर है। क्वेश्चन जैसे कहे वैसे देखते जाओ ध्यान से, ईमानदारी से देखो, कमेंट के चक्कर में ना पड़ो, ज़्यादा क्वेश्चन समझो, ठीक है, ज़्यादा गुड मॉर्निंग गुड इवनिंग मत करो। देखो कह रहा कि भुजा बी ए बिंदु डी तक इस प्रकार से बढ़ाई गई है। बी ए यानी जो भुजा ये है बी ए, ये बिंदु डी तक क्या करी गई है, बढ़ाई गई है। पहले त्रिभुज बना था ए बी सी, फिर उसको ऊपर को बढ़ाया गया है कि ए डी जो है वो ए बी के बराबर है, यानी जो भुजा बढ़ाई गई है वो ए बी ए डी के बराबर है, यानी जितनी बड़ी ये भुजा थी उतनी बड़ी उसको ऊपर को और भी बढ़ा दिया गया। कह रहा फिर दिखाइए, दर्शाइए, यानी प्रूव कीजिए, सिद्ध कीजिए कि कोण बी सी डी समकोण है, यानी जो सी वाला एंगल है वो राइट एंगल है, ये हमें प्रूव करना है। ठीक है, आप सबसे पहले लिखोगे बच्चा इसमें दिया है, ऊपर लिखो हल, हल लिखो, आ, लिख लिए। देखो इसमें क्या क्या दिया, बहुत चीज़ें दी हैं स्टार्टिंग में। ए बी ए सी के बराबर दिया है, तो पहले आप लिखो A B equal A C, ये क्या है, दिया है। देखो यहाँ पे सर्वांगसम सिद्ध करने से नहीं होने वाला है, क्योंकि हमें कोण दिखाना है, समकोण ना, तो सर्वांगसम में तो ऐसा कुछ होता नहीं है। और क्या दिया है, ए बी ए डी के बराबर दिया है, आप इसे लिख सकते हो A D equal A B, भाई A D equal A B लिख सकते हो। ठीक है, ये भी क्या है, दिया है। कोष्टक में आप लिख लो गिवन या फिर दिया है, ये हो गया। हमें सिद्ध क्या करना है, लिखो अब नीचे, सिद्ध करना है यानी टू प्रूव क्या करना है बच्चा, लिखो बी सी डी इक्वल 90, यानी ये एंगल जो है बी सी और डी ये 90 है, ये चीज़ हमें ऐसे सिद्ध करना है, ठीक है। लिखो बी सी डी इक्वल 90 डिग्री, ये क्या करना है, सिद्ध करना है। आप एक काम कर सकते हो, त्रिभुज A B C, A B C अगर लो, नीचे लिखो, आ, यहाँ पे ऐसे खींच दे रहा हूँ, त्रिभुज ए बी सी से लिखो क्या ए बी ए सी के बराबर है। भैया अगर हम ए बी सी लेंगे तो ए बी ए सी के बराबर पहले से दिया था, आप लिखो ए बी बराबर ए सी, रीजन लिख लो क्या दिया है, लिखो गिवन, ये रीजन हो गया दिया है। नोट करते चलो, समझते चलो, ठीक है। आगे देखो, आपने सीपीसीटी रूल पढ़ा होगा, मैंने आपको पढ़ाया था, अगर आपने नहीं देखा तो कमेंट करिए, आपको बेसिक कॉन्सेप्ट पहले बताया जाएगा, ये सीपीसीटी रूल वगैरह क्या होता है, कैसे समझते हैं, नहीं तो ये सवाल नहीं समझ में आएगा, इसलिए मैं स्टार्टिंग में बता रहा था ना। तो हम अगर इसको कुछ और मान लें, ये कोण मान लो जो सी वाला है, इसे मान लो कोण ए मान वन मान लेते हैं, ठीक है, सिर्फ ए बी सी की बात कर रहे हैं, पूरे की नहीं, ओनली ये इतना क्या हो गया कोण नंबर वन। तो इसे हम लिख सकते हैं एंगल वन इक्वल किसके, एंगल बी के। कुछ समझ में आया नहीं ना? ये जो एंगल वन है, देखो ये सी नहीं लेंगे, सी का मतलब तो ये पूरा हो गया, ये पूरा बड़ा वाला त्रिभुज, लेकिन हम सिर्फ ए बी सी में लेंगे तो ये एंगल वन इसके बराबर है बी के। अब बताओ क्यों बराबर है? स्टार्टिंग में मैंने आपको रूल पढ़ाया था बच्चा, वो क्या पढ़ाया था कि जो बराबर भुजाएं होती हैं उनके सम्मुख कोण बराबर होते हैं। तो ये भुजा ए बी ए सी क्या बराबर है, तो ए बी के जो सामने कोण बना है कोण वन है, और जो ए सी के सामने कोण बना है वो क्या है, बी है, इसलिए दोनों क्या है, बराबर हैं। ब्रैकेट में रीजन लिख लो, क्या लिखोगे, बराबर भुजाओं के संगत कोण बराबर होते हैं। अब मैं पूरा नहीं लिखूंगा, बराबर भुजाओं के संगत कोण बराबर होते हैं, जल्दी से इतना लिखो, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। ये आपका इक्वेशन नंबर फर्स्ट हो गया, क्या हो गया ये, ये समीकरण नंबर एक हो गया। अभी आगे देखते जाओ, बिल्कुल टेंशन मत लेना, अच्छे से देखते जाओ बच्चा। चलो ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट हो गया। अब आगे देखो त्रिभुज ए सी डी, अब हम बड़ा वाला लेंगे ए सी डी, अब ये त्रिभुज लेंगे ये, ठीक है, ए सी डी लिखो, त्रिभुज ए सी डी में यहाँ पे अगर आप देखो तो ए डी ए सी के बराबर है। कौन, ए डी ए सी के बराबर है। भाई क्यों बराबर है, सिंपल सी बात है, अगर ए बी ए सी के बराबर है, ए बी जो है वो ए सी के बराबर है, तो ए सी भी तो क्या होगा, ए बी के बराबर होगा, और चूंकि A B already A D के बराबर है तो तीनों आपस में बराबर है ना बच्चा। तो आप इसमें लिख सकते हो क्या, A D equal A C, bracket में लिखो दिया है, क्या है ये, दिया है, रीजन हो गया।
वही रूल यहाँ भी लगेगा। अब देखो आ, ये दोनों भुजाएं बराबर हैं, तो भैया ए सी के सामने का कोण क्या है, डी है, और ए डी के सामने का कोण क्या है, ये है, ये है ना। इसको मान लो कोण दो मैंने मान लिया, क्योंकि अगर कोण सी लोगे तब तो एक दो दोनों मिला के सी हो जाएगा, लेकिन हमें सिर्फ आधा लेना है। तो हम लिख सकते हैं angle two equal angle D, इतना ठीक है। तो बच्चा आप इसे लिख सकते हो इक्वेशन नंबर सेकेंड। क्या हो गई ये, ये समीकरण नंबर दो हो गया। अब हमें इन दोनों इक्वेशन को ऐड कर लेना है, बस आंसर आपके सामने आ जाएगा दौड़ के फटाफट। तो चलो इसको मिटा लो जल्दी से, हम लिखते हैं, जल्दी करिए। इसको मैं रीरेज करूंगा चूँकि हमारे पास ज़्यादा जगह नहीं है, इसी के ऊपर मैं फिर से लगाऊंगा। आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो वीडियो को रोक के, बहुत जल्दी करो फास्ट। चलो अब देखो बिल्कुल सिंपल सा, हमें इक्वेशन वन एंड सेकंड को जोड़ लेना है। अभी अभी आपने देखा था इक्वेशन वन क्या आया था, वीडियो को बैक करके देख लो बच्चा जिनको नहीं समझ में आया इक्वेशन वन क्या आया था। हमने देखा था कि angle A equal angle B, ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट था बाबू, था ना बच्चा? हाँ, दोनों को हमें जोड़ना है। Angle two equal angle D, ये इक्वेशन नंबर सेकंड था, ये क्या था, सेकंड था। हमें इन दोनों को जोड़ना है। जोड़ने का मतलब आप जानते हो, दोनों को जोड़ के एक बनाना है। तो एंगल टू एंड वन जोड़ोगे तो एंगल तीन नहीं होगा, समझो। ये और ये जोड़ोगे भाई साहब तो ये इतना हो जाएगा पूरा, ये बोलो हो जाएगा कि नहीं भाई, समझ में आ रहा ना, ये पूरा हो जाएगा, पूरा एंगल फुल। ये दोनों जोड़ोगे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ना। यानी आप इसकी जगह पे क्या लिख सकते हो पता है आपको, बी सी डी। क्या लिख सकते हो, बी सी डी। भाई ये पूरा कौन ले ले रहा है, ये कहने का मतलब ऐसे देख लो, ये पूरा, ये पूरा स्पेस फुल, समझ में आया ना। यानी एंगल वन एंड टू जोड़ोगे तो आप लिखोगे बी सी डी इक्वल, भैया बी और डी दोनों जोड़ोगे, दोनों का कोई अलग से मान तो है नहीं, तो आप इसे लिखोगे बी धन एंगल डी। इतना कोई कंफ्यूजन नहीं ना बच्चा, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं ना। इसको जल्दी फिर लिखो, फटाफट करो। चलो हो गया इतना, अब तो तुम लोग कर ही ले जाओगे, अब कौन सी बड़ी मुसीबत है, अब तो आसान है। अब ये सब छोड़ दो यहीं पे, आप पूरा त्रिभुज ले लो बी सी डी में। अब यहाँ नीचे लिखो त्रिभुज बी सी डी में, लिखो बी सी डी में, बी सी डी में पूरे में लिखो। हमें पता है कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 अंश होता है, यानी हम बी में डी जोड़ेंगे और ये सी वाला जोड़ेंगे, सब 180 अंश होगा। तो आप लिखो angle B and angle D and धन एंगल बी सी डी, या फिर बी सी डी नहीं, आप एंगल सी जोड़ लो अकेले, केवल सी लिख दो तब भी ठीक है, या फिर अगर हम बी सी डी लिखें तभी तो मतलब सी है ना, ठीक है। ये बराबर क्या होगा बच्चा, 180 अंश होगा। ब्रैकेट में लिख दो, क्योंकि त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल 180 अंश होता है, पहले से पढ़े हो ना। चलो तो ये हो गया। अब देखो बी और डी, भैया बी प्लस डी दोनों का मान हम क्या करेंगे, रखेंगे। कहाँ पे रखेंगे बच्चा, कहाँ पे रखोगे बताओ। चलो देखो भाई सिंपल सी बात है यार, आ, एंगल बी और एंगल डी अगर जोड़ोगे तो समीकरण ये मान लो चलो तीन बना है, क्या मान लो इसको, मान लो तीन बना है, तो समीकरण तीन से अगर हम बी धन डी का मान लेके आए तो क्या मिलेगा, अरे यार ये बी सी डी मिल जाएगा ना बाबू। तो क्या मिल जाएगा, ये angle B C D equal, sorry equal नहीं प्लस, ये plus angle B C D equal one eighty. तो जोड़ोगे तो दोनों एक समान है, two angle B C D equal one eighty. यहाँ से आप निकालोगे angle B C D equal one eighty upon two, और दिख रहा होगा आपको जो इसे सॉल्व करोगे तो नब्बे। हमें यही तो नब्बे दिखाना था ना बी सी डी को, है ना। कितना इजी है ना, इसमें किसी को कोई डाउट है तो निसंकोच बता दो, बिल्कुल टेंशन मत लेना। हाँ देखो एकदम क्लियर दिख रहा है ना, नोट कर लो जिनको भी लिखना है, स्क्रीनशॉट ले लो, जैसा भी मर्जी वैसे लिख लो, क्वेश्चन एकदम पूरा कंप्लीट हो चुका है। तो बच्चों आज की क्लास यहीं पे खत्म होती है। हाँ आपसे एक बात बता दें चलते चलते, अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पे देख रहे हैं डेमो के रूप में तो pvrstudy app download करें, उसमें पूरा कोर्स एक साथ मिल जाएगा। और हाँ अगर कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। अगर आप इसे ऐप में देख रहे हैं तो बच्चा नोट्स बनाओ, रेगुलर देखो, क्लास आपको पूरा दे दी गई सिस्टम से। कोई डाउट है तो आप डाउट सेशन में कमेंट करो या फिर आप नंबर पर संपर्क कर सकते हो। तो आज के लिए इतना ही। क्लास पूरा देखने के लिए प्रेम पूर्वक दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं फिर अगली क्लास में। बहुत जल्दी जल्दी आप पढ़ाई करिए, रिवीजन जरूर करते रहिए जिससे कि एग्जाम में आप अच्छा कर सकें।